अध्याय दस इवराहिम गार्डी कहानी अध्यन से पूर्म सन 1761 इस्वी से सन 1947 इस्वी तक एहमत शा अब्दाली मुझे हिंदुस्तान का शासक बनना है अंग्रेज शासक यह सोने की चड़िया को हम लूट कर इस पर शासन करेंगे कहानी का मूल तत्व मजभब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना प्रस्तुत कहानी में माराथों के सेना पती इब्राहिम गार्दी के अपार देश भक्ती और राष्ट्र प्रेम का सजी वर्णन किया गया है एहमद शाअबदाली के सारे प्रलोबनों को अस्विकार करते हुए इब्राहिम गार्दी ने देश के प्रती सची श्रत्दार भक्ती के साथ अल्लह कहते हुए प्रान्ट्याग दिये सान 1761 इसवी में पानीपत के तीसरे युद में एहमद शाअबदाली से मराथे हार गए मराथों का सेना पती इब्राहिम गार्दी बंदी हुआ वह अंतक लड़ता रहा और घायल हो जाने के कारण पकड़ लिया गया इस युद में अवद का नवाब शुजाअब दोला एहमद शाअबदाली की और से लड़ रहा था घायल इब्रहाम गार्दी को शुजाअब दोला के चिले में जो एहमद शाअबदाली की छाबनी के भीतर ही था पकड़ कर रख लिया गया एहमद शाअबदाली को इब्राहिम के नाम से ही गृणा थी इब्राहिम के पकड़े जाने और शुआद दोला के शिविर में होने क्या समचार उसको मिल गया था इसलिए उसने इब्राहिम को अपने सामने पेश किए जाने के लिए चुजा उद्देला के पास दूद किया उसको हर होलात में इसी पल जाना होगा चुजा दौला का प्रतिवार शेंट पड़ गया फिर भी उसने कहा इब्राहिम मराथ्चों के दस हजार सिपाहियों का सेना पती था इस समय वे घायल हुआ पड़ा है कम से कम इस वक्त तो उसे नहीं बोलाना चाहिए दूद नहीं माना उसको एहमच्छा अबदाली का सपष्ट आदेश था चुजा उद्दौला को उस आदेश का पालन करना पड़ा एहमच्छा के सान न लाया गया ऐहमच्छा ने पूछा तुम अराठो की दस पलचनों के जणरल थे उसने उत्तर दिया हाथ फ़ करती बहले तुम फ्रांसीसियों के नौकर थे जी हाँ फिर हेद्राबाद के निजाम के यह नौकर हुए सही है तुमने निजाम के नौकरी क्यों छोड़ दी क्योंकि निजान के रवये को मैंने अपने उसूल के खिलाफ पाया तुमने फिरंगी जबान भी पड़ी है सही है मुसल्मान होकर फिरंगी जबान पड़ी फिर मराथों की नौकरी की खैर अब तक जो कुछ तुम नहीं किया उस पर तुमको तौबा करनी चाहिए तुमको शर्म आनी चाहिए खाओ की परवर ना करते हुए इबराहिम बोला तौबा और शर्म आप क्या कहते है अफगान शाहा आपके देश में अपने मुल्क से महबबत करने और उस पर जान देने बालों को क्या तौबा करनी पड़ती है और क्या उसके लिए सर नीचे करना पड़ता है जानते हो तुम इस वक्त किस के सामने हो और किस से बात कर रहे हो एहमद चान एक ठोरवानी में कहा जानता हूँ और ना भी जानता होता तो जान जाता पर यह यकीन है कि आप खुदा के फरिष्टे नहीं है इबराहिम बोला इतनी बड़ी फतेह के बाद मैं गुसे को अप पास नहीं आने देना चाहता मुझे ताजूब है मुसल्मान होकर तुमने अपनी जिंदगी को इस तरह बिगाड़ा तब आप यह जानते ही नहीं कि मुसल्मान किसको कहते हैं जो अपने मुल्क के साथ गद्दारी करें जो अपने मुल्क को बरबाद करने वाली प्रदेश मुझे मालूम हुआ है कि तुम फिरंगियों के कायल रहे हो उनकी शागिर्दी में ही तुमने ये सब सीखा है क्यों तुम नमास पढ़ते हो हमेशा पांचों वक्त एहमद शाह के चहरे पर व्यांग भरी मुस्कुराहत आई और आखों में वद की क्रूरता बोला विरंगी अमराथी अलाविर razor आअधिया या नमास पढ़ते होंगे इब्राहीम ने गहाओं की पीरा दबाते हुए कहा खुदा अर्बि फार्सी या पश्टों जबान को ही समझता है क्या वैहमाराथी या फ्रांसी सी नहीं जानता क्या है खुदा राम नहीं है और रहीम अलग लग हैं एहमद शाय का चहरा क्रोट से तम तमा उठा बोला क्यों कुर्थ पकता है तौबा कर नहीं तो टुकड़े टुकड़े कर दिये जाएंगे मेरे इस्तन के टुकड़े हो जाने से रूप के तो टुकड़े होंगे नहीं इब्राहिम ने शान किन्तु द्रण स्वर में क गायल इब्राहिम के ठंडे स्वर से एहमद शाय के कुरूटता कुछ कुंठेत हुई एक शर्ण सोचने के बाद बोला अच्छा हम तुमको तौबा करने के लिए वक देते हैं तौबा कर लो तो हम तुमें छोड़ देंगे अपनी फौज में अच्छी नौकरी भी देंगे तुम फिर अंगी तरीके पर कुछ दस्ते तयार करना करहा में धबे हुए इब्राहिम के होचो पर धिमी हसी आ गई एहमद शाय के उस खिलवाड को इब्राहिम समाप्त करना चाहता था उसने कहा अगर छूट जाओ तो पूना में ही फिर पलचने तयार करू और फिर इसी पानिपत के मैदान में उन अर्मानों को निकालू जिनको आज निकाल ना पाया और जो मेरे कलेजे में धदक रही हैं अब समझ में आ गया तुम असल में बुद परस्त हो जरूर हूँ लेकिन मैं ऐसे बुद को पूछता हूँ जो दुले बसा हुआ है और खयाल में मीठा ह जिन पूतों का बहुत से लोग पूछते हैं और आप भी मैं उनको नहीं पूछता हूँ हम भी खबरदार हाँ आप भी पर तंबु के सामने मरे हुए सिपाईयों के सिरों के जेर के इदगिर्द जो आपके पठान और रुहेले सपाई नाश नाश कर जश्ण मना रहे हैं वेह सब क्या है क्या वे बुद्परस्ती नहीं तुम बद जबान हो तुम्हारा भी वही हाल किया जाएगा ज़े तुम्हारे सदाशिक राव भाव का हुआ है चकित इबराहिम के मूँ से निकल पड़ा क्यों उनका क्या हुआ है उत्तर मिला मार दिया गया सिर्फ काट लि इबराहिम की भूशती हुई आखों के सामने और भी अंधेरा चा गया उसने कुपे स्वर में कहा बिश्वा स्वराओ मेरे मुल्क का ताज मेरे सिपाहियों के होसले का ताज ओ इबराहिम गिर पड़ा एहमच्छा उसके तडपने पर प्रस्द था उसके निर्ममता ने शहीदी को जीत लिया इबराहिम सरासा उठकर भरभराते स्वर में बोला पानी अबदाली कड़का पहले तौबा कर जहांके तहां पड़कर इबराहिम ने का तौबा शहीदी कहीं तौबा करता है तौबा करे वे लोग जो कैदियों घायर अनीहत्यों का कतल करते हैं कटने पर इबराहिम की चीक में से निकला मेरे इमान पर पहली नियाज दूसरे पर शीन शुर में निकला हम हिंदू-मुसल्मानों की मिच्ची से ऐसे सूर्मा पैदा होंगे जो वहेश्य और जालिमों का नामों निशान मिटा देंगे अंत में मराठ्यों के सेनापती इब द्रोहो अर्थात विरोद, बुद्परग अर्थात मूर्ति पूजा करने वाला, निर्ममता अर्थात कुरूरता, कुर्व अर्थात बुरी बात, बहशी अर्थात जंगली, जोगिर्दी अर्थात शिष्चे होना, छावनी अर्थात तेना के ठहरने का स्थान, उसूर अध्यापन संकेत शिक्षक शिक्षिक पार्ट के माध्यम से बच्चों को देश के वीरों के कहानी सुनाए और उन्हें भी उनके पच्चिनों पर चलने के लिए प्रयुत करें अभ्यास कार्वे जरा बताईए प्रश्न एक दिये गए प्रश्नों के उत्तर बताईए गा इब्राहिम गार्दी कौन था उत्तर इब्राहिम गार्दी मराचों का सेना पती था खा मराचों और मुगलों के बीश तीसरा विश्वियूत कहां लड़ा गया उत्तर मराचों और मुगलों के बीश तीसरा विश्वियूत पानी की पत के मैदान में लड़ा गया था गा इब्राहिम गर्दी को किस प्रकार की सजा मिली उत्तर इब्राहिम कार्दु को मृत्यूदंट की सजा मिली गर चुजा उद्धौला ने किसके पक्ष से तीसरा विश्वियूद लड़ा उत्तर चुजा उद्धौला ने एहमद शाह अप्ताली के पक्ष में तीसरा विश्वियूद लड़ा जरा लिखिये प्रेश्ण दो दिये गए प्रेश्णों के उत्तर लिखिये का इराइम गर्दी के अनुसार सचा मुसलमान कौन है उत्तर जो अपने मुल्क के साथ गदारी ना करें जो अपने मुल्क को बर्बाद करने वालों का साथ ना दे वही सचा मुसलमान है ख, एहमच्छा अब्दाली को इब्राहिम गर्दी से नफरत क्यों थी? उत्तर, एहमच्छा अब्दाली को इब्राहिम से नफरत इसले थी क्योंकि बहेक मसल्मान होकर भी हिंदू मराच्छों के पक्ष में लड़ रहा था गा इब्राहिम गर्दी ने अब्दाली के आगे तौबा करने से क्यों मना किया उत्तर इब्राहिम गर्दी ने एहमच्छा अब्दाली के आगे तौबा करने से इसलिए मना कर दिया क्योंकि अब्दाली ना तो सच्चा मुसल्मान था और नहीं एक शमावान दयावान शासक वह केवल एक अफ़कान लुचेरा और बुद्ध परत इंसान था गहा अंतिसमे इब्राहिम गर्दी के मुँझे कौन सा शब्द निकला प्रश्ण तीन सही विकल पर सही का निशान लगाईए कर इब्राहिम गर्दी ने अंतिसमे में क्या कहा अल्लह माफी बिसमिल्लह हे राम उत्तर अल्लह खा पानीपत का तीसरा विश्विद किस सन में लड़ा गया गर्दाली कौन था आवद का नवाब अफगान लुठेरा शासक मराथो का सेना पती रुहेला सरदार उत्तर अफगान लुठेरा शासक प्रशन चार किसने कहा किस से कहा लिखिए का खुदा अर्भी फार्सी या पश्टो जबान समस्ता है क्या उत्तर इब्राहिम गार्दी ने एहमच्छाब दाली से कहा खा मेरे इस तन के चुकड़े हो जाने से रुहू के तो चुकड़े होंगे नहीं उत्तर इब्राहिम गार्दी ने एहमच्छाब दाली से कहा गा पहले तुम फ्रांसीसियों के नौकर थे उत्तर इहमच्छाब दाली ने इब्राहिम गार्दी से कहा प्रेश्ण पांच सही मिलान कीजिये कह सची श्रधा उत्तर देश खा शुजा उद्दोला उत्तर अवद का नवाब गा इब्राहिम गार्दी उत्तर मराठो का सरदार गा अब्दाली उत्तर अफगान लुटेरा शासक प्रेश्ण छे सही शब्द चुनकर खाली स्थान बरिये कह तुमने जैश जबान भी पड़ी है उत्तर विरंगी ख जैश का सेनपती बंदी बनाया गया उत्तर मराठो ग जैश मेरे मुलक का ताज उत्तर विश्वास राओ ख तुम असल में जैश हो उत्तर बुद परस्त जरा सोचिए प्रेश्ण साथ क्या राम और रहीम अलग-अलग है अपने शब्दों में सपष्ट कीजिए प्रेश्ण आज सच्छा मुसल्मान वेह नहीं जो पांच वक्त की नमाज पड़ता हो बलकि वेह है जो अपने मुलक के साथ गद्दारी ना करे इस कत्म से आप कित क क्रोध उत्तर शांत ख अनुरोध उत्तर आदेश ग पीडा उत्तर आराम ख नोकर उत्तर मालिक लो इच्छा उत्तर अनिच्छा च घ्रेणा उत्तर प्रेम प्रेश्ण दस दिये गई शब्दों के परियाएवाची शब्द लिखिये क प्राण उत्तर श्वास जिंदगी जीवन ख योत उत्तर संग्राम रण लड़ाई ग बद उत्तर हत्या कतल प्रतिघात घ पानी उत्तर जल नीर वारी प्रैश्ण 11 दिये गया कर्मक्रिया से सकर्मक्रिया शब्द बनाईए क लेट ना उत्तर लेट ख तूट ना उत्तर तूट ग छूट ना उत्तर छूट प्रैश्ण 12 तंग्या शब्दों से विशेशन शब्द की रचना कीजिए ग फ्रांस उत्तर फ्रांसिसी, ख अन उत्तर अन्तिम, ग धर्म उत्तर धार्मेक, प्रेश्ण धेरा, बाक्ये में कारक पहचानी और नाम लिखिये ख चेहनचाने गरीबों को बहुत सताया, उत्तर ने करताकारक को कर्मकारक, ख अबदाली ने इवराहिम गर्दी को बंदी बनाया, उत्तर ने करताकारक को कर्मकारक, ग तुम पहले निजाम के यहां नौकर थे, उत्तर के संबंद कारक, ख मेरे लिए क्या लाए? जरा रचनात मकारे कीजिए प्रेशन चौदा येदि आप इब्राहिम गर्दी की जगे होते तो क्या करते कक्षा में चर्चा कीजिए प्रेशन पंद्रा आप अपने देश के लिए क्या क्या करना चाहेंगे अपने विचार लेक के रूप में प्रस्तत कीजिए जीवन कोश्टल एवर मोल्य परक प्रश्ण, प्रश्ण सोला, राश्ट्र भक्ति, धर्म और चाती से उपर है आप अपने राश्ट्रे के प्रतिसत चिश्रधा किस प्रकार रखना चाहेंगे